नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil engineering support. दोस्तों, घर बनाने का सबसे पहला स्टेप होता है कि पानी का व्यवस्था करना। बिना पानी के हम लोग घर बनवा ही नहीं सकते हैं और उसके लिए बोरिंग करवाना सबसे बेहतर उपाय है। दोस्तों, आज मैं आपको इस छोटे से वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं कि अगर आप आज के डेट में बोरिंग करवाने वाले हैं पानी के लिए तो आपको कितना खर्चा आएगा, आपको इस वीडियो को देख करके पता चलेगा। दोस्तों, आपका समय बहुत कीमती है, इसलिए मैं बहुत लंबा वीडियो नहीं बनाया हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बोरिंग करवाने के लिए सही जगह का चुनाव बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कई बार देखा गया है कि एक ही प्लॉट में एक कोने पे पानी रहता है, दूसरे कोने पे पानी जो है वो नहीं रहता है। पानी कहाँ पे है इसको पता करने के लिए आपको जो है वो जियोलॉजिस्ट को बुलाना होगा। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, जो लोग बोरिंग करते हैं वो लोग ही ये काम आसानी से आपको कर देंगे। जो कोकोनट मेथड है वो भी लगाते हैं वो लोग, और इसको करने में डीलर टू डीलर जो है वेरी करता है। लगभग लगभग आप अगर जियोलॉजिस्ट को बुलाते हैं तो आपको इसमें 2000 से 2500 तक खर्चा आएगा। दोस्तों, शुरू से अंत तक मैं आपको रेट बताऊंगा, इसलिए दिक्कत लेने की कोई बात नहीं है। वीडियो पे बस बने रहिए, आपको हर एक जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों, अब हम चलते हैं बोरिंग पे। बोरिंग को खोदने के लिए अलग-अलग तरीके के रेट हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दे रहा हूं, मैं पूरा फिनिशिंग रेट बताऊंगा आपको। अगर आप 100 फीट के लिए बात करते हैं तो आपको जो है वो 70 से 80 रुपये पर फीट के हिसाब से जो है वो चार्ज किया जाता है। वहीं अगर आप 100 फीट से लेकर के, चूँकि वाटर लेवल सभी जगह अलग-अलग रहते हैं, 100 फीट से लेकर के 200 फीट तक के लिए चाहते हैं तो उसका रेट अलग है। उसका 90 से लेकर के 100 रुपये पर पर फीट के हिसाब से लिया जाएगा। दोस्तों, अगर आप 200 फीट करवाना चाहते हैं या फिर 200 से ज़्यादा करवाना चाहते हैं तो उसका रेट आएगा 110 से लेकर के 120 रुपये प्रति फीट के हिसाब से। दोस्तों, चलिए मैं आपको बता दे रहा हूं कि सिर्फ और सिर्फ बोरिंग करने में आपको कितना खर्चा आएगा। उसके बाद इलेक्ट्रिकल्स वगैरह, submersible वगैरह लगाएंगे ही, उसका भी खर्च मैं आपको इसी छोटे से वीडियो में ऐड कर दूंगा। दोस्तों, सबसे पहले मान लीजिए हमको 200 फीट का बोरिंग करवाना है, आपका वाटर लेवल जो है वो 200 फीट में अच्छा मिल जाएगा। तो चलिए मैं उसके लिए आपको डिगिंग का खर्च, जो कि खुदाई का खर्च है, वो मैं आपको सबसे पहले दे रहा हूँ बोरिंग का। पहला जो 100 फीट होगा उसके लिए मान लीजिए 80 रुपये चार्ज करता है, तो हमारा खर्चा हो जाता है 8000 रुपये प्रथम 100 फीट के लिए। फिर हम लोग 100 से 200 तक जाएंगे तो जिस तरह से मैंने आपको रेट बताया था, दूसरा 100 फीट से लेकर के 200 फीट करने के लिए आपको खर्चा आएगा सौ रुपये प्रति फीट तो आ जाएगा आपको दस हज़ार रुपये खर्च होंगे। दोस्तों अगर मान लीजिए चालीस फीट का वो केसिंग देता है, केसिंग भी दिया जाता है, तो केसिंग का कॉस्ट है दो सौ रुपये प्रति फीट, तो उसका खर्च आपको लगेगा आठ हज़ार रुपये। दोस्तों मिसलिनियस खर्च भी होते हैं, मतलब कि कुछ जो ड्रिलिंग करते हैं उनको खर्चा पानी देना पड़ता है, खाना पीना का व्यवस्था करना पड़ता है, आपको ही करना होगा। तो वो मान लीजिए कि हमारा खर्च जो है वो काफ़ी अच्छे खासे आदमी रहते हैं वो लोग, तो दो हज़ार का आ गया। अगर आप सबको टोटल करते हैं तो सिर्फ आपको बोरिंग करवाने में, मैं आपको इलेक्ट्रिकल्स की नहीं जोड़ रहा हूँ इसमें, इलेक्ट्रिकल्स का बताऊंगा, सिर्फ आपको बोरिंग करवाने में जो है वो चौबीस हज़ार से लेकर के अट्ठाईस हज़ार तक, मोटा मोटी आप अट्ठाईस हज़ार मान सकते हैं। अट्ठाईस हज़ार आपको सिर्फ और सिर्फ बोरिंग करवाने में लगा है। सिर्फ आप गड्ढा खोद के छोड़ दीजिएगा तो आपको उससे जो है कोई भी लाभ नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको जो है वो केसिंग वगैरह के साथ इलेक्ट्रिकल जो भी submersible डालेंगे उसका भी कॉस्ट मैं आपको इसी वीडियो में शामिल करता हूं। दोस्तों हमारा वाटर लेवल तो अच्छा मिल गया है, अब हमें उसे ज़मीन के बाहर लाना है। उसके लिए आपको ज़रूरत होगा submersible पंप का। दोस्तों submersible पंप का अभी नॉर्मल रेट जाएंगे, बहुत अलग-अलग तरीके के आते हैं, तो उसका रेट आपको लगभग लगभग जो है वो छब्बीस हज़ार का पड़ जाएगा। दोस्तों submersible को चलाने के लिए एक आपको स्टार्टर बॉक्स की ज़रूरत होगी, जी मार्केट प्राइस पाँच हज़ार रुपये है। सबको मैं ऐड करके लास्ट में बता दूंगा। और केबल वायर अगर लेते हैं, दो सौ फीट हमने गड्ढा किया है तो केबल वायर भी हमें जो है वो दो सौ फीट ही लेना होगा और इसका खर्चा लगभग लगभग जो है वो दस हज़ार रुपये आपको आ जाएगा। अब हम लोग बोर पाइप भी लेंगे, ठीक है, तो बोर पाइप हम लोग को लोग बीस फीट का आता है तो ये हमें आठ पीस लगेगा, तो इसका खर्चा आपको हो जाएगा आठ पीस का छः सौ पच्चीस रुपये अगर जोड़ते हैं तो पाँच हज़ार का आपको खर्चा आएगा। अब चलिए दोस्तों मैं आपको बता देने वाला हूं सर्विस वायर। सर्विस वायर वो वायर है जो आपके पोल से, जहां से आप कनेक्शन देंगे वहां से लेकर के स्टार्टर बॉक्स तक आएगा और उसका कीमत हम लोग लगभग लगभग जो है वो पच्चीस सौ जोड़ लेते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपका जो है वो बिजली का कनेक्शन कितना दूर है, तो नॉर्मली हम लोग जो है वो पच्चीस सौ मान लेते हैं। वहीं अगर बात करते हैं इलेक्ट्रीशियन का, तो वो इलेक्ट्रीशियन आएगा तो कम से कम दो हज़ार से पच्चीस सौ तक आपको जो है वो चार्ज करेगा submersible वगैरह फिट करने के लिए। दोस्तों हमने देखा था और इन सब में फिटिंग्स में आपको सिर्फ और सिर्फ जो है वो तिरपन हज़ार का खर्च आ रहा है, तिरपन हज़ार पाँच सौ का, ठीक है। तो अट्ठाईस हज़ार हम लोगों को बोरिंग करवाने में लगा था और उसकी फिटिंग्स वगैरह करवाने में, submersible लगाने में तिरपन हज़ार पाँच सौ का खर्चा आया है।
और हम लोगों ने शुरुआत में ही कहाँ पे पानी है जियोलॉजिस्ट को हम लोगों ने लगभग 2000 दिया था। ये 2000 ऑप्शनल है, आप अगर जियोलॉजिस्ट को नहीं बुलवाना चाहते हैं, आप बोरिंग वाला को ही बोलेंगे, अंदाज से करते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाता है कि अगर आपको सही लेवल का पानी नहीं मिला तो फिर आपका पैसा जो है वो बर्बाद हो जाता है। तो दोस्तों उसको भी मैं कंपलसरी ही मानूंगा, क्योंकि अगर आप बहुत पैसे खर्च कर रहे हैं, 1000 2000 के लिए आप जो है वो अपना काम खराब बिल्कुल भी नहीं करवाएं। तो टोटल खर्चा अगर जोड़ते हैं, देखिए 2500 जियोलॉजिस्ट का, 28,000 हम लोगों को बोरिंग करवाने में लगा था, और submersible वगैरह डाल के वायर वगैरह डालने में हम लोग को तिरपन हज़ार पाँच सौ रुपये लगा था। तो सब कॉस्ट को मिलाते हैं तो हमारा चौरासी हज़ार में बोरिंग बन करके तैयार हो जाएगा विथ submersible, आपको जो है वो रेडी टू यूज रहेगा। चौरासी से पचासी हज़ार, पचासी हज़ार आप मान सकते हैं। तो चौरासी से पचासी हज़ार में आपका जो है वो बोरिंग रेडी है। लेकिन ध्यान रहे अलग-अलग जगह में अलग-अलग रेट रहते हैं, तो 10-20 रुपये का फ़र्क जो है वो आ सकता है। उम्मीद करता हूं आपको एक आइडिया मिल गया है कि किस तरह से बोरिंग करवाना है या फिर कितना खर्च होता है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके काम का होगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, नमस्कार।